राधे राधे जैश्री कृष्णा आज हम सुनेंगे अगहन मास की संकष्टी चतुर्थी की व्रत कता पार्वती जी ने गणेश जी से पूछा कि अगहन कृष्ण चतुर्थी संकटा कहलाती है उस दिन किस गणेश की पूजा किस रीती से करनी चाहिए गणेश जी ने उत्तर दिया कि हे हिमालय नंदिनी अगहन में पूर्वोक्त रिती से गजानन नामक गणेश की पूजा करनी चाहिए पूजन के बाद अर्ग्य देना चाहिए दिन भर व्रत रहकर पूजन के बाद भ्रामन को भोजन कराकर जो तिल चावल चीनी और घी का शाकला बनाकर हवन कराएं तो वह अपने शत्रू को वशी भूत कर सकता है इस सम्मंद में हम एक प्राचीन इतिहास सुनाते हैं प्राचीन काल में त्रेता युग में दश्रद नामक एक प्रतापी राजा थे वे राजा आखेट प्रिय थे एक बार अंजाने में ही उन्होंने एक श्रवन कुमार नामक ब्रहमन का आखेट में वद कर दिया उस ब्रहमन के अंधे माबाप ने राजा को श्राप दिया कि जिस प्रकार हम लोग पुत्रशोक में मर रहे हैं उसी भाती तुम्हारा भी पुत्रशोक में ही मरण होगा इससे राजा को बहुत चिंता हुई उन्होंने पुत्रेश्टी यग्य कराया फलस्वरूप जगदीश्वर ने राम रूप में अवतार लिया भगवती लक्ष्मी जानकी के रूप में अवतरित हुई पिता की आग्या पाकर भगवान राम, सीता और लक्ष्मन सहित वन को गए जहां पर उन्होंने खरदूशन आदी अनेक राक्षस वैराक्षसियों का वद किया इससे क्रोधित होकर रामन ने सीता जी का अपहरन कर लिया सीता जी की खोज में भगवान राम ने पंचवटी का त्याग कर दिया और रिश्यमूग परवत पर पहुँचकर सुग्रीव के साथ मित्रता की उसके बाद सीता जी की खोज में हनमान आदी वानर ततपर हुए ढूनते ढूनते वानरों ने गिद्ध राज संपाती को देखा इन वानरों को देखकर संपाती ने पूछा की कौन हो इस वन में कैसे आए हो तुम्हें किसने भेजा है यहाँ पर तुम्हारा आना किस प्रकार हुआ है संपाती की बात सुनकर वानरों ने उत्तर दिया भगवान विश्णू के अवतार दश्रत नंदन, राम जी, सीता और लक्षमन जी के साथ दंडक वन में आये हैं वहाँ पर उनकी पत्नी सीता जी का अपहरन कर लिया गया है हे मित्र इस बात को हम लोग नहीं जानते हैं कि माता सीता कहा हैं उनकी बात सुनकर संपाती ने कहा कि तुम सब रामचंद्र के सेवक होने के नाते हमारे मित्र हो जानकी जी का जिसने अपहरन किया है और जिस इस्थान पर वह है वो मुझे मालूम है सीता जी के लिए मेरा छोटा भाई जटायू अपने प्राण गवा चुका है यहां से थोड़ी ही दूर पर समुद्र है और समुद्र के उस पार राक्षस नगरी है वहां अशोक के पेड़ के नीचे सीता जी बैठी हुई है रावन द्वारा अपहित सीता जी अभी भी मुझे दिखाई दे रही हैं मैं आपसे सत्य कह रहा हूँ कि सभी वानरों में हनुमान जी अत्यंत पराक्रम शाली है नतहे उन्हें वहां जाना चाहिए केवल हनुमान जी ही अपने पराक्रम से समुद्र लांग सकते हैं अन्य भी इस कारे में समर्थ नहीं है समपाती की बात सुनकर हनुमान जी ने पूछा कि है सम्पाती इस विशाल समुद्र को मैं किस प्रकार पार कर सकता हूं जब हमारे सब वानर उस पार जाने में असमर्थ हैं तो मैं अकेला उस पार कैसे जा सकता हूँ हनुमान जी की बात सुनकर संपाती ने उत्तर दिया कि हे मित्र आप संकट नाशक गणेश जी का चतुर्थी का व्रत कीजिए उस व्रत के प्रभाव से आप समुद्र को शन भर में पार कर लेंगे संपाती के आदेश से संकट चतुर्थी के उत्तम व्रत को हनुमान जी ने किया हे देवी इस वृत के प्रभाव से हनुमान जी शन भर में समुद्र को लांग गए इस लोग में इसके समान सुखदायक कोई दूसरा वृत नहीं है श्री क्रश्न जी कहते हैं कि हे महराज युधिष्ठिर आप भी इस वृत को कीजिए इस वृत के प्रभाव से आप शन भर में अपने शत्रूओं को जीत कर संपूर्ण राज्य के अधिकारी बनेंगे भगवान क्रश्न का वचन सुनकर युधिष्ठिर ने गणेश चतुर्थी का वृत किया इस वरत के प्रभाव से वे अपने शत्रों को जीत कर राज्य के अधिकारी बन गए